अस्सलाम वालेकुम dear students, hope you all are fine. आज हम करेंगे एक्सरसाइज 1.2 क्वेश्चन नंबर 1 पार्ट नंबर 10। पार्ट नंबर 10 क्या हमारे पास minus L plus M minus L x square plus two L M L plus M x is equal to zero, मेरा L does not equal to zero. Simply हम इक्वेशन दी हुई है, हमने इसको सॉल्व करना है यूजिंग क्वाड्रेटिक फार्मूला। क्वेश्चन यही है ना हमारे पास। तो लेकिन आप देखिए हमारे पास जो इक्वेशन है ये भी थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड फॉर्म है। पहले तो हम इसको एक स्टैंडर्ड फॉर्म में इसको इक्वेशन को क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। फिर जब स्टैंडर्ड फॉर्म बन जाएगी फिर वहाँ से हम ए बी और सी की वैल्यूज़ निकाल लेंगे और फिर उसको क्वाड्रेटिक फार्मूला में पुट कर देंगे। तो सबसे पहले हम इसको क्या करते हैं, इसको सिंप्लीफाई करते हैं, अरेंज करते हैं इक्वेशन को। कैसे करेंगे, ये थे हमारे पास minus L M plus M L plus M minus L x square plus two L M plus M x is equal to zero. यहाँ से क्या करेंगे, एल प्लस एम, ठीक है, माइनस हमने कॉमन ले लिया, ये जो माइनस हम कॉमन ले लिया एल प्लस एम आ गया, यहाँ पे माइनस था तो माइनस कॉमन लेते तो अंदर साइन चेंज हो जाएंगे, प्लस एल एक्स स्क्वायर ये माइनस प्लस था तो minus two L plus M x equal to zero, ठीक है, माइनस जाके मल्टीप्लाई हुआ, नहीं डिवाइड हुआ, खत्म हो गया, हमारे पास ये इक्वेशन बच गई, सही है। उसके बाद हमने क्या करा, हमने क्या किया कि ये जो है इसको ठीक है अरेंज किया, ये एक्स स्क्वायर वाला हमने कहा कि इक्वेशन जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है तो वही ऑर्डर में होती है, पहले एक्स स्क्वायर फिर एक्स और फिर ये इस तरह नंबर, मतलब इस तरह जो स्टैंडर्ड फॉर्म है। तो पहले हमने ये एल एक्स स्क्वायर वाले को लिख लिया, फिर एक्स वाले कौन सी वैल्यू है, ये minus two L plus M x plus ये वाला L plus M equal to zero, ये स्टैंडर्ड फॉर्म बन गई। यहाँ से हम ये बी सी की वैल्यू निकालेंगे। ए की हमारे पास क्या आएगा, यहाँ से एक्स स्क्वायर के साथ जो नंबर होता है ये एल, ए एल आ गया, बी का हमारे पास जो एक्स के साथ होता है minus two L plus M और सी हमारे पास एल एम एल प्लस एम। अब हम क्या अप्लाई करेंगे, क्वाड्रेटिक फार्मूला। क्वेश्चन मान की ए बी सी वैल्यूज आ गई, आप क्वाड्रेटिक फार्मूला अप्लाई करेंगे क्योंकि हमने सॉल्व करना है by using quadratic formula. Quadratic formula क्या था हमारे पास, x equal to minus b plus minus under b square minus four a c a over two a. Simply आप क्या करें, इसमें ए बी सी की वैल्यूज पुट कर दें, हमारे पास आंसर आ जाएगा। X equal to minus b है तो माइनस इंटू बी क्या था हमारे पास, minus two L plus M plus minus b, b का स्क्वायर लेना है तो minus two L plus M का स्क्वायर लेंगे, माइनस फोर ए सी होता है, ए क्या है एल और सी एल प्लस एम और टू ए है तो ए एल हमारे पास टू एल आ जाएगा। यहाँ से क्या होगा कि ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू एल प्लस एम में आ गया बाहर, सही है, प्लस माइनस। आप देखें यहाँ पे अंदर क्या आ जाएगा हमारे पास, हमारे पास अंदर आ गया माइनस फोर माइनस वन का स्क्वायर प्लस ये जो है हमारे पास, इसका क्या कर लिया हमने कि ये जो माइनस था इसको माइनस वन को हमने कॉमन ले लिया, उसका अलग स्केयर लिया, माइनस वन का स्क्वायर हो गया और बाकी बच गया टू एल प्लस एम का स्क्वायर माइनस इसको मल्टीप्लाई कर दिया है फोर एल नहीं फोर एल हो गया L into L plus M. Next step में क्या नीचे टू एल ये टू एल प्लस एम ये आ जाएगा, माइनस वन का स्क्वायर तो वन ही था वो खत्म हो गया, पीछे बच गया टू। अच्छा इसको हमने अब दो में तोड़ लिया, two L plus two L plus M का स्क्वायर है, टू एल का स्क्वायर प्लस एम का स्क्वायर कर दिया, plus two into two L M minus four L का square plus four L N. अच्छा इसको हमने वो आ, क्या किया कि इसको फोर एल को अंदर मल्टीप्लाई कर दिया, फोर एल का स्क्वायर बन गया और फोर एल को एम से किया तो फोर एल एम बन गया, ठीक है एम। तो क्या बन जाएगा हमारे पास, फोर एल एम यहाँ पे आ गया हमारे पास। अब मैंने कहना टू एल प्लस एम, यहाँ से देखिए अब ये टू एल का स्केयर होता है four L square plus M square plus ये हो जाएगा टू टू ज़ा four L M minus four L square plus minus four L M. अब देखिए ये कुछ कट हो जाएंगे, four L square minus four L square cut गया, plus four M four L M minus four L M cut गया, पीछे हमारे पास क्या बच गया M square by two L. अब देखिए एम स्क्वायर टू और अंडर रूट कट गए तो हमारे पास क्या बच गया two L plus M plus minus M by two L. अब हम इसको एक बार प्लस के साथ भी सॉल्व करेंगे और एक बार प्लस ये कट गया तो हमारे पास एम बच गया था, तो एम बाई टू एल, तो हम एक बार इसको प्लस एम और एक बार माइनस एम के साथ भी सॉल्व करेंगे। तो हमारे पास आ जाएगा x is equal to two L plus M minus M by two L और एक बार two L plus M plus M by two L, तो ये हो जाएगा प्लस एम माइनस एम यहाँ पे कट जाएगा, two L by two L आ जाएगा, two L by two L cut गया तो वन आ गया, एक्स इक्वल टू वन आ गया। इसमें इधर होगा कि two L plus M plus M two M हो जाएगा बाई टू एल, यहाँ से टू कॉमन ले लिया तो आ जाएगा L plus two into L plus M by two L, two two cut गया L plus M by L. तो सोल्यूशन सेट क्या हमारे पास बना, एक हमारे पास आया था वन कॉमा दूसरा था L plus M by L. Part ten भी हो चुका है हमारा complete, exercise one point two complete हो चुकी है हमारी। होपफुली आपको समझ आ गई होगी। अगर कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Please like share and subscribe my channel. Thank you.